चीन को मोतोर जबाब देने के लिए भारत ने LAC पर उतारे अपने परमाणू बंबरसक अमेरिका ने भारत से सांथ रहने की करी अपील तो वहीं इसराइल और भारत ने LAC पर तेनाद किया सबसे घातक अतिया चीन के फाइटर जेट मिसाइल यहां तक की ड्रोनों को करते का तबाह नमस्कार दोस्तो आप देख रहे हैं उडियन नियूस चलिए इन खबरों को बिस्तार से जान लेते हैं दोस्तो कुछ दिन पहले चीन LAC पर बहुत उड़ रहा था और चीन ने अपने परमाणूं बंबर सक HK6 Bomber को LAC पर उता रहा था और इसके मात्यम से भारत पर तब दबा कायम करना चाहता था क्योंकि भारत के पास प्रेजेंट टाइम में कोई भी स्टेटिजिक Bomber नहीं है और HK6 Bomber की जो मारक चमता है बहुत दिल्ली तक होती है परंतु केंद सरकान ने भारती सेना और बायू सेना को देदी खुली छूट और अब भारती बायू सेना ने ऐसा कारनाम करके दिखाया है कि जिससे चीन को आपत कालीन बेठक बोलाने पड़ी है दरसल दोस्तो भारती बायुसेना ने चीन के आकरमक रवये को देखते हुए अपनी परमाणू बंबरसक फाइटर जेटों की एक जो फलीट है उसको तयार करना सुनू कर दिया और जब अमेरिका को इस बात का पता चला तो अमेरिका ने भारत से सांथ रहने की अपिल की है अनता बहुत ही बिधोण सक लड़ाई हो जाएगी एलेसी पर दरसल एलेसी पर चीन अपने फाइटर जेट मिसाइल इसके साथी ड्रोन और बॉंबरों के माध्यम से भारत को डराने थमकाने का काम करता रहा है भारत अभी तक केबल डिफेंसिव पॉलिसी को अपनाता था परन्तु अब चीन को लेकर भारत बहुत ही आक्रमा को चुका है और भारती बायुसेना ने अपने परमाणू हमला करने में सक्चम फाइटर जेटों का एक स्कौर्डन बना कर तयार कर लिया है और यदि आवश्यकता पड़ी तो फिर चीन के ऊपर इनी फाइटर जेटों के द्वारा हमला बोला जाएगा दोस्तो भारत के इस आक्रमा करवये को लेकर चीन की तरफ से अप बयान निकल के सामने आया है कि भारत अप चीन के खिलाफ बहुत ही आक्रमा करूप अपना रहा है और इससे दोनों देसों के रिष्टे और भी जादा खराब हो सकते हैं परन्तु दोस्तो चीन ने खुद ही भारत से रिष्टे खराब कर लिये हैं जिसके चलते भारत को अब चीन के खिलाफ कड़े कदम उठाने पड़े हैं दोस्तो दूसरी वर पड़ी खबर निकल के सामने आ रही है भारत और इसराइल की दोश्ती को लेकर दरसल भारत और इसराइल की द्वारा बनाया गया बेहती घातक हतियार भारत ने रात और रात एलेसी पर तेनात कर दिया और दोस्तो इस हतियार की तेनाती की जैसे ही खबर चीन में लगी है तो चीन में आबत काले इन बेठक बोलाई गई है क्योंकि भारत और इस्राइल ने इस हतियार को केवल एमरजेंसी टाइम पर यूज करने के लिए बनाया था दरसल दोस्तों हम बात कर रहे हैं भारत के स्टेटजिक अरली वारनेंग डूल बेंड रडार की बारी में जो कि दोस्तों चीन के किसी भी फाइटर जेट, मिसाइल, ड्रोन, बंबरसक विमान यहां तक कि जो अंतरक से मलवा प्रदिवर गिरता है उसको भी आसानी से ट्रेक कर सकता है इसके पस्चात भारत की मिसाइलें उन पर बिजली की तेजी से तूट पड़के उनको आसानी से तबाह कर सकती है और दोस्तो यह हतियार भारत और इस्राइल ने बहुत ही कुप्त तरीके से एमर्जेंसी टाइम में यूज करने के लिए पनाया था और आज लट्दा के पास इसकी तेनाती भारत ने कर भी डाली है तो दोस्तो भारती सेना और भारत सरकार की चीन की उपर इस कारवाही को लेकर आप सभी की क्या राहे कमेंट बॉक्स में अपने राज आपसे देए वीडियो देखने के लिए धन्यबाद जैहन जै भारत